Everyone, welcome back to your own channel thefinancialliteracy। मैं हूं आपके दोस्त राधी। सो, अभी हम यहाँ पर धन के एक इंपॉर्टेंट फीचर के बारे में बात करेंगे। एक्चुअली हमारी सीरीज़ चल ही रही है, तो अब एक बहुत ज़्यादा यूनिक फीचर जो मुझे लगा आपको पता होना चाहिए वो हम देखेंगे। ठीक है, आप जैसे क्या करोगे, आप यहाँ पे लॉगिन करोगे जाके धन की साइट पर, तो यहाँ पर आपको, अ, small cases, option trader, wealth desk, हम ये सारी चीज़ें कवर करेंगे आगे आने वाले टाइम में। बट अगर आप यहाँ पर जाके देखोगे तो आपको वेल्थ डेस्क दिखेगा। आप इस पर क्लिक करोगे तो आप इस टाइप के पेज पर यहाँ पर पहुँच जाओगे। यहाँ पर आपको होम और एक्सप्लोर ऑल का ऑप्शन दिखेगा। अब यहाँ पे WEALTH BASKET पे जाके आप जब जाओगे तो यहाँ पर आपको पता चलेगा, जैसे हम यहाँ पर होम पर जाते हैं तो होम पर जाने के बाद यहाँ पे अगर आप नीचे जाओगे तो आपको समझ आएगा कि wealth, what is WEALTH BASKET investment, ये इन्होंने एक्सप्लेन किया है। सो, यहाँ पर क्या है कि हाईली रिसर्च पोर्टफोलियोज हैं और ये पोर्टफोलियो स्टॉक और ई टी एफ्स के बने हुए हैं, जो सेबी रजिस्टर्ड प्रोफेशनल्स हैं, जो, अ, रजिस्टर्ड है ऑलरेडी सेबी के साथ, वो बनाते हैं इन बास्केट्स को। और इनको तुम आप सब ये जो है वो एक्सप्लोर कर सकते हो और अपने गोल, जो भी आपकी गोल है, जो आपकी स्ट्रैटेजी है, रिस्क है, आप किस तरीके का रिस्क लेते हो, कितने हाई रिस्क की, अ, इन्वेस्टमेंट करते हो, उसके अकॉर्डिंग। ठीक है, फ़ायदा क्या है, क्योंकि जो एक्सपर्ट रिसर्च है उन्होंने बैक टेस्ट किया है, इस उसके अकॉर्डिंग इसमें आपको रिकमेंडेशंस मिलेगी, रेगुलर मॉनिटरिंग भी होती रहेगी कि वो जो रिकमेंडेशन है वो सही, अ, से, अ, चल रही है नहीं चल रही है, और इंस्टेंट लिक्विडेशन भी, अगर आप एग्जिट करते हो तो उसकी कोई फीस नहीं है। ठीक है, अब बाकी के एसेट और WEALTH BASKET से कैसे कंपैरिजन है, ट्रांसपेरेंसी है, डायरेक्ट ऑनरशिप है, डाइवर्सिफिकेशन बेनिफिट, आप डाइवर्सिफाई कर सकते हो, मैनेजमेंट फीस भी कम है, कांस्टेंट सपोर्ट रहेगा, take benefit of upcoming trends के, क्योंकि इसमें, अ, बीच-बीच में एक्टिवेशन है जो लीडर है उनका, इसकी वजह से इसमें ट्रेंड्स जो हैं अगर आने वाले होते हैं तो अच्छी तरीके से वो मॉडिफाई कर पाते हैं इसको। अब राइट WEALTH BASKET आप यहाँ पे चूज कर सकते हो, वॉलेटिलिटी लो, अ, मिड या फिर हाई आपका कैसे है, गोल आपका शॉर्ट टर्म है, मिड टर्म है, लॉन्ग टर्म है, लॉन्ग, अ, लो रिस्क है आपका लॉन्ग टर्म में, ये सारी चीज़ें यहाँ पर डिफाइंड है। ठीक है, अच्छा मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप थाउजेंड से भी शुरू कर सकते हो। वैसे यहाँ पर मिनिमम इन्वेस्टमेंट ढाई लाख पाँच लाख ऐसे वाले भी हैं, लेकिन क्योंकि, अ, हर तरीके की, अ, जो है उसको यहाँ पर टारगेट है, टारगेट किया गया ऑडियंस को कि जो है वो हर तरीके का इंसान यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सके, अपनी WEALTH BASKET बना सके, इसलिए आप मिनिमम थाउजेंड से भी स्टार्ट कर सकते हो। सिंपली कि आपको WEALTH BASKET चूज़ करना है, देखना है स्टॉक ईटीएफ जो आप बाय करना चाहते हो, ठीक है, स्टॉक टू परचेज करना है और उसके बाद यहाँ पर आपके एक क्लिक पर आपके में आ जाएगा। अब यहाँ पर है रीज़न कि आपको बाय क्यों करना है WEALTH BASKET, ये सारे रीज़न जो है हम स्टडी कर चुके हैं, आप यहाँ पर स्टडी कर लोगे। अब आप जाके देखते हैं कैसे करना है। आप होम पे जाओगे, यहाँ पे एक्सप्लोर और WEALTH BASKET करोगे तो सारी आ जाएंगी। ठीक है, यहाँ पर न्यू लॉन्चेस जो हैं ये अभी अभी आई हैं वो है, थीमेटिक है। थीमेटिक में जो होते हैं वो एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री से रिलेटेड होती है, जैसे ये सिर्फ डिविडेंड से रिलेटेड है। ठीक है, और अगर आप ऑल पे जाते हो तो यहाँ पर आपको दिख जाएगी। अब जैसे हम ये मिनिमम इन्वेस्टमेंट वाली पे जाते हैं, तो यहाँ पे आपको गुल्लक इमरजेंसी फंड दिख रहा होगा, इन्होंने इसका नाम ही गुल्लक दिया है, ठीक है। अब इसको आ, किसने क्यूरेट किया है? ईस्टी एडवाइजर्स ने, और मिनिमम इन्वेस्टमेंट इसमें फोर्टीन थर्टीन के है। सिर्फ आप वन टू सिक्स सेवन से भी स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। अब इसका रिटर्न देखो, अगर आप इसका रिटर्न देखते हो तो सेवन पॉइंट एट नाइन परसेंट यहाँ पर है, ठीक है। अगर आप मंथली एस I P करते हो तो यहाँ पर एस I P का अमाउंट है, वन टाइम करते हो तो मिनिमम आपको वन फोर्थ वन थ्री करना है, ठीक है। तो ये, ये उनके लिए है कि फॉर एग्जांपल अगर आपको छोटे छोटे अमाउंट जो हम जैसे गुल्लक में डालते थे, तो इस तरीके से आपको एड ऑन करना है, अपने पैसे इकट्ठे करने हैं, ट्रेडिंग डायरेक्ट नहीं करनी है, थोड़ा थोड़ा अमाउंट इकट्ठा करना है, ठीक है। तो उसकी वजह से यहाँ पे आपको ये बहुत सही फीचर है। रिस्क आप फॉर एग्जांपल आपको लो है, अभी ये, ये जो रिस्क बता रहे हैं ये इस वाले गुल्लक इमरजेंसी फंड का बता रहे हैं कि इसका रिस्क यहाँ पर लो है, ठीक है। ये सब्सक्रिप्शन वैल्यू है, रीबैलेंसिंग करने का यहाँ पे क्या तरीका है, ठीक है। ये पूरा इसका फीचर है। यहाँ पर भी ये बताया कि ईस्टी एडवाइजर जो ये प्रोवाइड कर रहे हैं वो ऑलरेडी रजिस्टर्ड है, ठीक है। तो ये रजिस्टर्ड कंपनी के बारे में बताया। अब इसके अलावा हम एक और भी देख लेते हैं जो हाई इन्वेस्टमेंट जिसमें चाहिए। फॉर एग्जाम्पल न्यूली लॉन्च में कॉन्ट्रा स्टोरीज से इन्होंने नाम दिया है, ये भी एलेवर इन्वेस्टर एडवाइजर के थ्रू बनाया गया है। अब आप ये देखोगे इसमें मिनिमम मिनिमम अमाउंट ढाई लाख है, यानी इसमें आपको मिनिमम अमाउंट एटलीस्ट ढाई लाख तो चाहिए। यहाँ से आप इनकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, आपको फैक्ट शीट पता चल जाएगी। अब इसका रिस्क क्या है, मीडियम है, ठीक है। अब इसके अलावा जो रीबैलेंसिंग है बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई की है, ठीक है। सो आप यहाँ से मिनिमम इन्वेस्टमेंट से स्टार्ट कर सकते हो। आप यहाँ पे वन मंथ का मैक्सिमम डेटा भी देख लोगे कि ढाई परसेंट है मैक्सिमम, अब तक इसने नाइन पॉइंट फोर परसेंट जो है इतना रिटर्न दिया है। इसमें कौन कौन से फंड इंक्लूड है, equity large and mid cap है, तो इसलिए इसका रिटर्न भी इस टाइप का है। तो आप इस तरीके से ये देख सकते हो और अपनी WEALTH BASKET क्रिएट कर सकते हो। ये उनके लिए है जो ट्रेडिंग में वॉलेटिलिटी में नहीं ट्रेड करना चाहते, जस्ट सिंपली एक स्मूथ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और चाहते हैं कि उनका फंड कोई प्रोफेशनल मैनेज करे, तो उसके लिए बहुत अच्छा फीचर है। सो आई होप कि आपको ये वाली चीज़ें पसंद आई होगी एंड आई डू अप्रिशिएट कि धन के थ्रू इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें आ रही हैं अगर मैं कंपेयर करूँ बाकी सबसे। So I hope you do you like it and with this thank you so much. Be professional trader and happyfinancialliteracy.